हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Cook With Apni Rasoi में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हम सभी के घर में कभी ना कभी basi chawal तो बच ही जाता है, तो आज हम इसकी बहुत ही टेस्टी सी झटपट बनने वाली recipe बनाएंगे। तो मैंने एक कटोरी उबला हुआ राइस लिया है, ये मैंने रात को बनाया था और ये बच गया था, वही राइस है। अगर आप चाहें तो इसे ताज़े चावल से भी बना सकते हैं, नहीं तो अगर बचा हुआ चावल है तो उसका भी आप अच्छे से यूज़ कर सकते हैं इस recipe में। एक छोटा कटोरी चावल था मेरे पास, उसमें मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ डाला है। नमक स्वादानुसार डालें। आप चाहें तो इसमें कुछ सब्जियां अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, जैसे कि शिमला मिर्च, पत्ता गोभी। मैंने यहाँ पर सिर्फ प्याज का इस्तेमाल किया है, तो नमक आप अपने हिसाब से डालें जैसा भी आपको पसंद हो। और थोड़ा सा लाल मिर्च डालेंगे, आपको अगर पसंद है तो आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ये बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसमें मैं हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। और यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला टेस्ट के लिए डालें और उसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें करीब ढाई चम्मच बेसन। और इन्हीं सब चीज़ों के साथ हम बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाली ये नाश्ते की recipe बनाएंगे बचे हुए चावलों से। तो लगभग सभी मसाले मैंने ऐड कर दिए इसके अंदर। अब जो है हमारे पास वो बेसन ऐड करेंगे इसके अंदर ढाई चम्मच, और उसके बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके हम जो है इसका एक बहुत ही ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला इसका एक डो बनाएंगे। तो आप वीडियो को स्किप ना करें ताकि आपको पता चल सके इस, इस मिक्सचर के अंदर कितना पानी ऐड करना है और आपके जो recipe है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। पहली बार अगर आप ये recipe ट्राई करेंगे तब भी ये हंड्रेड परसेंट परफेक्ट recipe आपकी बनकर आएगी। तो देखिए अब मैं बस ढाई चम्मच बेसन ही इसके अंदर ऐड कर रही हूँ और हमें बिल्कुल थोड़ा सा दो चार चम्मच पानी लेंगे पहले और इसके अंदर ऐड करेंगे, क्योंकि चावल में पहले से ही मॉइस्चराइज है और बेसन एब्जॉर्ब कर लेगा, लेकिन हमें थोड़ा सा इसको गूँथने के लिए पानी चाहिए ताकि हम जो इसका क्रिस्पी सा टिक्की है वो बना सकें। तो देखिए अब थोड़ा सा मैंने एक कटोरे में पानी लिया है और बिल्कुल पाँच छः चम्मच के आसपास मैंने पानी ऐड किया और हाथों की मदद से इसे एक अच्छा सा डो बनाएंगे। तो मैं दो तीन बार करके थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, एक बार में पानी बिल्कुल भी ऐड ना करें, नहीं तो हो सकता है आपका जो बैटर है वो थोड़ा पतला हो जाए और आपकी recipe ख़राब हो जाए। तो देखिए जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैं बिल्कुल जैसे आटे को गूँथते हैं ना, वैसे ही मैं इस, अ, डो को बना रही हूँ। लेकिन हमें देखना है, चेक कर लेना है कि हमें इसमें और कितने पानी की ज़रूरत हो, उसी हिसाब से हम इसमें पानी को ऐड करेंगे। तो देखिए अभी थोड़ा सा ये टाइट लग रहा है डो, तो थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसे मिक्स करते जाएंगे और अच्छे से गूँथना है हमें इस जो डो है चावल और बेसन का उसको, और उसके बाद इसे रेस्ट करने के लिए तीन से चार मिनट के लिए रख देंगे। बस थोड़ा ही टाइम रखना है इसे रेस्ट करने के लिए और उसके बाद झटपट हम अपनी रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे। Cook with apni Rasoi के माध्यम से अगर आप ये रेसिपी फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर फेसबुक और इंस्टाग्राम के माध्यम से देख रहे हैं तो वहाँ पर भी फॉलो ज़रूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी हर रोज़ लेकर आती हूँ जो कि कम से कम समय में तो बनती है, साथ ही साथ वो बहुत ज़्यादा टेस्टी हो, इसका मैं हमेशा प्रयास करती हूँ। देखिए, इसे सिर्फ बहुत ही कम से कम तेल में हम बनाएंगे। तो मैं इसे तवे पे बना रही हूँ, आपके पास कोई नॉन स्टिक पैन हो तो आप उसमें भी बना सकते हैं। तो देखिए, तवे पे करीब दो छोटे चम्मच मैंने तेल डाला है सरसों का और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे, तवे पर अच्छे से फैला लेंगे। उसके बाद जो हमने डो रखा था रेस्ट करने के लिए, उसमें से थोड़ा सा बैटर लेकर और गोल गोल टिप टिक्की की शेप में हम इस रेसिपी को बनाएंगे। तो देखिए, बहुत ही सावधानी से आप इसे तवे या फिर फ्राई पैन में डालें, बिल्कुल भी ये चिपकता नहीं है। तवे पर भी अगर आप बनाएंगे तब भी आपकी ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो आप देखते जाइए और मुझे फॉलो करके ये रेसिपी बनाते जाइए। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल अच्छे से फूल गया है ये बैटर और बहुत ही अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रंची ये रेसिपी हमारी बनकर आएगी। अगर आपने एक बार ये रेसिपी बचे हुए चावलों से बना ली ना तो यह मेरा यकीन मानिए आप बार-बार इस रेसिपी को बनाएंगे। Cook with apni Rasoi के माध्यम से मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट कम समय में बनने वाली रेसिपी हर रोज़ लेकर आती हूँ। तो मेरे चैनल पर जाकर आप कई सारी ऐसी रेसिपी बनाना सीख सकते हैं जो कि बहुत ही कम समय में तो बनती है, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होती है। तो फटाफट से चैनल पे जाकर और वीडियो ज़रूर देखें। आप मेरे चैनल पर अच्छे-अच्छे किचन हैक और किचन टिप्स भी सीख सकते हैं। तो देखिए, बिल्कुल झटपट बनने वाली रेसिपी है। आप इसे सुबह के नाश्ते में, शाम के नाश्ते में या फिर छोटी-मोटी भूख लगे आपको तो आप बनाकर अपने बच्चों को खिला सकते हैं, आप खुद खा सकते हैं। आपको बहुत ही ज़्यादा ये रेसिपी पसंद आएगी क्योंकि इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। बहुत ही कम बर्तन जूठे होते हैं इस रेसिपी को बनाने से और खाने में तो ये इतना टेस्टी है कि अगर आप एक बार बनाकर खाएंगे तो बार-बार इस रेसिपी को ज़रूर खाएंगे। तो मेरे कहने से आप ये बचे हुए चावलों की एक बार रेसिपी बनाकर ज़रूर देखें, बाकी सारी रेसिपी आप भूल जाएंगे और बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाली ये रेसिपी है। तो इसे बनाना तो बनता है। तो ये रेसिपी इस रेसिपी को अगर आप नए नए कुकिंग भी सीख रहे हैं तो घर वालों को इम्प्रेस करने के लिए भी ये रेसिपी आप ट्राई कर सकते हैं, तो इसे ज़रूर ट्राई करें। देखिए, तवे पर जब हमने इस टिक्की को डाला था तो धीमी गैस पर दोनों साइड से मैंने सेक लिया था। पहले एक बार तवे को गरम कर कर मैंने अच्छे से तेल गरम कर लिया, उसके बाद जो गैस का फ्लेम था उसे लो कर दिया है। और देखिए, बहुत ही क्रिस्पी और गोल्डन ये टिक्की हमारी बनकर आई है, लेकिन मुझे इसे थोड़ा सा और क्रिस्पी करना है। यहाँ पर मैं आपके साथ एक टिप शेयर कर रही हूँ कि देखिए, जब भी कोई ऐसी चीज़ आप बनाएं तो तवे के साइड में रख लें, क्योंकि गैस का फ्लेम तो हमने अभी लो कर रखा है, तो तवा का जो आ, साइड का हिस्सा है वो बहुत ही कम गर्म है और धीमी धीमी गैस पर ये जलेगा भी नहीं और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर आएगी ये हमारी टिक्की। और बाकी जो बचा हुआ तेल है उसमें हम बीच में ये जो बचा हुआ बैटर है उसका टिक्की बनाकर डालेंगे और बहुत ही कम समय में ये हमारी रेसिपी बनकर तैयार होने ही वाली है। जब तक ये रेसिपी तैयार हो रही है तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर ज़रूर करें ऐसे ही और रेसिपी देखने के लिए। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। इससे मुझे कोई पैसे नहीं मिलते हैं, बल्कि मुझे अच्छा लगता है कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी, इसलिए आपने लाइक का बटन दबाया। मैं आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छी रेसिपी लाने की कोशिश करती हूँ, तो लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। अभी तक आपने मेरी अगर शॉर्ट्स फीड में जाकर फेक स्टोरी की रेसिपी नहीं देखी है तो उसे भी आप ज़रूर देखें। आप हंसते हंसते लोट-पोट हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने खाना बनाना कब सीख लिया। तो देखिए, सभी जो टिक्कियाँ थी उसको मैं पलट रही हूँ और कितना अच्छा क्रिस्पी बनकर तैयार हो गया है ये हमारी जो बचे हुए चावलों की स्नैक्स टिक्की। आप इसे कुछ भी बोल सकते हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे और इसे अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व करेंगे। क्योंकि मैं ये बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैं यहाँ पर जो किसान का केचप है उसका इस्तेमाल कर रही हूँ बच्चों को सर्व करने के लिए। अगर आप बड़े तीखा और चटपटा खाना चाहते हैं तो आप हरी चटनी के साथ भी, जो धनिया पुदीने की चटनी होती है उसके साथ भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली ये रेसिपी है। बस जब आप इस रेसिपी को बनाएं तो ऊपर नीचे से इसे सेक कर एक बार थोड़ा सा हल्का सा दबा दबा कर ज़रूर सेकें, ताकि ये अंदर से भी बहुत ही अच्छे से पक जाए। जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि मैं चाकू की मदद से कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई चम्मच की मदद से भी आप इसे इस तरीके से सेक सकते हैं। और बहुत ही कम तेल में ये बनकर आता है और हमारे आज के बाद कभी भी बचे हुए चावल वेस्ट नहीं जाएंगे। और भी बहुत सारी रेसिपी मैंने बचे हुए चावलों से अपने Cook With Apni Rasoi के रेसिपी पर अपलोड की है, आप वहां से वो रेसिपी भी मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो आइए अब इसका फाइनल लुक मैं आपको दिखाती हूँ, कितना क्रिस्पी और कितना टेस्टी ये रेसिपी बनकर आई है। देखते ही मुंह में पानी आ गया होगा आप सभी को। तो इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें और आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। और कोई अपनी फेवरेट रेसिपी आप मुझे कमेंट के माध्यम से शेयर ज़रूर करें। बहुत ही क्रिस्पी है ये, देखिए मैं आपको फॉक की मदद से दिखा रही हूँ कि ये कितना क्रिस्पी बनकर आई है रेसिपी। और मैं इसे तोड़कर भी दिखाऊंगी कि कितना सॉफ्ट है ये अंदर से। बहुत ही मुंह में घुलने वाला रेसिपी है। और इस बचे हुए चावलों की टिक्की को आप कब ट्राई कर रहे हैं ये भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।